बुर्डोजर आक्षन के मामले में सुप्रीम कोट ने मंगलवार को फैसला सुरक्षित रख लिया है सुनवाई के दुरान जस्टिस बी आर गवाई और जस्टिस विश्वुनाथन की बेंच ने कहा कि फैसला आने तक देश भर में बुर्डोजर आक्षन पर रोग चारी रहेगी बेंच ने ये भी कहा कि कोट के आदेश नहीं मानने वालों पर आक्षन होगा साथी पिडितों की संपत्ति वापस की जाएगी जिसका अधिकारियों से वसूला जाएगा मुआफसा सुनवाई सॉलिसिटिव जन्वर तुशार मेहता ने उतरपदेश, मद्यपदेश और राजस्थान सरकार का पक्ष भी रखा साथी का कि एक समुदाय विशेश के खिलाब बुर्डोसर आक्षन किये जाने के आरोप लगे है इस पर जस्टिस गवई ने कहा कि हमें एक धर्म निरपेक्ष देश हैं यहां जो भी निरधावित कर रहे हैं वो पूरे देश के लिए होगा